Hello everyone, Indian aroma kitchen में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए आज हम चलते चलते आठवें navratri पे आ गए हैं। ashtmi की पूजा करने जा रहे हैं आज हम, और कल है हमारा नवरात्र।
माता रानी को
बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ कि इतने अच्छे से हमारी ये navratri बीते, आगे भी बहुत अच्छे से बीतते रहे। ये साल हमारा बहुत हंसियों खुशियों भरा हो सबका, और माँ का आशीर्वाद सबके ऊपर बना रहे। जय माता दी। तो चलिए किचन में तो अब रहेगी, हमें क्या करना है। और हाँ, आज का ज्ञान बस इतना ही था। तो अब हम किचन में चलते हैं और किचन में जाकर हम क्या करेंगे, हम जाकर बनाएंगे हलवा, पूरी और काले चने। तो बने रहिए मेरे साथ और चलिए किचन में।
आटे का चलते हैं।
हलवा, aate ka halwa, मैंने रवे का हलवा बनाया, वो भी मैं लिंक डाल दूंगी। और aate ka halwa मैं ashtmi पर बनाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, हमारे घर में सबको बहुत पसंद है। तो वो kada prasad की तरह होता है। तो चलिए मेरे साथ और किचन में चल के जल्दी से बना लें। वाह, क्या हलवा बनाया है हमारा, मन खुश हो गया। माता के नवरात्रे और हलवा, पूरी और चना, क्या भगवान ने इतना अच्छा प्रसाद का मेल बनाया है कि क्या बोलूँ मैं आपको। तो देखिए ये टेक्सचर आपको देखकर पता ही लग गया होगा कि हम आटे का प्रसाद बना रहे हैं, हलवा का हलवा बना रहे हैं, या इसको आप kada prasad भी कहते हैं कि मैं बना रही हूँ यहाँ पर। और ये एक बहुत ही perfect recipe है जो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो मेरे संग आप लास्ट तक बने रहिए। और इतना ही बढ़िया अगर आप हलवा चाहते हैं तो इसकी एक एक टिप को बहुत ध्यान से देखिए, तो आपका हमेशा हलवा इतना बढ़िया ही बनने वाला है और हमेशा आप लोगों से ऐसे ही वाहवाही लेने वाले हैं। तो देखिए कितना perfect है ये। तो मेरे साथ किचन में चलिए, मैं आपको सारे ingredients बता देती हूँ। तो यहाँ मैंने एक कप आटा ले लिया है, इसके अंदर एक ही कप मैंने ghee ले लिया है और एक ही कप मैंने चीनी लिया है। तो मतलब जिस आप bowl से निकाल रहे हैं उसी bowl से तीनों चीज़ें इकट्ठी निकालिए। और संग में इसका जो पानी है वो तीन गुना जाता है। मतलब अगर आपने एक ghee लिया, एक चीनी ली, एक और आटा लिया एक, तो तीन चीज़ें हो गई। उसमें सबके हिसाब से आप एक एक कटोरी पानी की ले लीजिए जिसमें आपने लिया है, और perfect आपका हलवा जो है वो बन के तैयार होगा। और यहाँ मैंने गर्म पानी था तो इसमें मैंने थोड़ा सा केसर डाल दिया है, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें चाहें तो ना डालें। आप चाहें तो गर्म दूध के अंदर भी डाल सकते हैं। तो आपने दो कटोरी जो है पानी ले लेना है और एक कटोरी दूध। और यहाँ देखिए मैंने क्या किया, ghee को पैन में डाला और उसके बाद मैंने उसके अंदर डाल दिया एक चम्मच रवा और एक चम्मच डाल दिया मैंने इसमें बेसन। ये मैंने अपने बड़ों से सीखा है, अपनी मम्मी से सीखा है। वो लोग बोलते थे हमेशा कि जब भी कोई हलवा आप बनाते हो तो हलवे के अंदर हमेशा पहले रवा डालो, बेसन डालो, और फिर आप अगर aate ka halwa बना रहे हो तो आप आटा डालो उसके अंदर, या रवा का बना रहे हो तो रवा डालो, तब उसको भूनो। तो इससे क्या होता है कि रवे का और बेसन को जो सोंधा बनाना है वो आटे के उसमें मिल जाता है, सौंधेपन में मिल जाता है और उसके फ्लेवर को बहुत कई गुना बढ़ा देता है। तो बस यही मैं कर रही हूँ और यहाँ पर देखिए मैंने इसको भूनना शुरू कर दिया है। एक सबसे बड़ी जो टिप मैं आपके साथ शेयर करूँगी वो ये है कि जब भी आप बेसन, आटा या रवा हलवे के लिए भून रहे हैं तो आप उसको मीडियम से लो के ऊपर भूनें, बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। उससे क्या होता है कि अगर हम जल्दी जल्दी भूनते हैं ना तो हमारा जो हलवा है वो जो रवा है वो ना ऊपर से तो ब्राउन हो जाता है पर इसमें वो सौंधापन नहीं आता, वो एक जो खुशबू होती है ना हलवे की, वो नहीं आ पाती। तो आपका हलवा जब भुनना चाहिए तो ऐसे भुनना चाहिए कि चार घर पीछे तक वहाँ जाए, उसकी खुशबू जाए और लोग आकर पूछें कि आज हलवा बन रहा है। तो बल बिल्कुल ऐसे ही कीजिए आप। मैंने बिल्कुल हल्की आंच पे इसको भूनना शुरू कर दिया है। और इधर मैंने क्या किया, एक पैन ले लिया है, उसमें देखिए ये पहली कटोरी डाली थी, ये दूसरी डाल दी और अब मैं डाल रही हूँ ये तीसरी कटोरी। ना ना, मैं कोई चाशनी नहीं बना रही, मैं आपको चाशनी बनाना भी नहीं बता रही, मैं सिर्फ आपको एक तरीका बता रही हूँ कि हमें कैसे इसके अंदर जो है हलवे के अंदर चीनी और पानी मिलाना चाहिए। इससे होता क्या है कि आपका हलवा भी गर्म होता है, जो आपका रवा भुन रहा है वो भी गर्म है, और आपका जो ये बना रहे हैं आप चाशनी जो पानी बना रहे हैं ये भी गर्म होगा, तो उसमें लम्स बनने के जो चांसेस हैं ना वो ख़त्म हो जाते हैं। और इधर देखिए पंद्रह से बीस मिनट के अंदर आपका हलवा लो से मीडियम से लो के ऊपर कितना बढ़िया भुनना शुरू हो गया है। और आप दे सक, देख सकते हैं, मैं आपको दबा दबा के दिखा रही हूँ कि कितना लूज़ हो गया है। पहले ये कितना हार्ड था, है ना, मुझे मिक्स करना पड़ रहा था। अब आप देख सकते हैं कि कितना लूज़ है। और यहाँ जैसे ही मुझे लगा कि मेरा हलवा जो है बिल्कुल परफेक्ट हो गया है और इसके अंदर हम पानी डाल सकते हैं, इसका कलर परफेक्ट आ गया जैसा मैं चाहती थी, तो बस मैंने इसके अंदर जो चीनी और पानी को बॉईल करके रखा था वो धीरे धीरे डालना शुरू कर दिया। और ये जब जल किया, अभी आपको लग रहा होगा कि हलवा जो है वो बहुत ज़्यादा पतला है, पानी की हमने ज़्यादा तो नहीं डाल दिया, पर नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारा हलवा जो है बिल्कुल परफेक्ट बन के आएगा। ये देखिए, और ऊपर जो आपको झाग दिख रहे हैं ना, जब आपको कैसे पता लगेगा आपका हलवा बन गया, आपके ये झाग जो है वो बिल्कुल गायब हो जाएंगे, ये झाग ख़त्म हो जाएंगे। अगर स्टेज पे कहीं भी आपको लगे ना कि आपके हलवे में लम्स आ रहे हैं, वैसे तो नहीं पड़ते, फिर भी अगर आपको लगे तो आप इसको जैसे देखिए मैं हल्के हल्के इसको चला रही हूँ और मिला रही हूँ, आप ऐसे कर लें, अगर perfect ghee पड़ा होगा तो एक भी लम्प नहीं बचेगा और वो परफेक्ट बन जाएगा। तो ये देखिए आप बस इसको दबाइए और वो अच्छे से टूट जाएगा। और यहाँ मैंने क्या किया, एक पैन लिया और पैन में पहले मैंने डाला घी, उसमें काजू और बादाम डाले, उनको दो मिनट के लिए फ्राई किया और जब उसमें हल्का सा कलर आ गया, बहुत ज़्यादा ओवर ब्राउन मत कीजिए, उसके बाद अगर आपको किशमिश डालनी है तो डालें। किशमिश अगर हम पहले डाल देते हैं तो किशमिश क्या होता है, जल जाती है, तो इसलिए किशमिश हमेशा बाद में ही डालें। बस दो मिनट के लिए इसको फ्राई करें और देखिए जब हल्का सा क्रंच आ जाए तो आपके ड्राई फ्रूट्स बन के तैयार हो गए। और ये देखिए कितना perfect halwa मैं आपको दिखा रही हूँ बन के तैयार हो गया मेरा। और बस इसके अंदर मैंने क्या डाल दिया, अपने ड्राई फ्रूट्स डाल दिए और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके ये सर्विंग के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो इतना बढ़िया ये kada prasad या आपका ashtmi और navmi का halwa बनने वाला है ना कि बस आपने एक बार इस recipe को बनाना है तो हमेशा हमेशा के लिए आपके किचन में यही recipe बनने वाली है। देखिए कितना अच्छा हो गया। और अब मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने एक दोना ले लिया, क्योंकि मार्केट में जब भी आपको भंडारे का प्रसाद मिलता है तो वो दौने में ही मिलता है, तो वही फील मैं लेकर आना चाहती हूँ। और देखिए आप इसका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया है, कितना ना तो ये बहुत थिक है और ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला है। ये देखिए कितना perfect बन के तैयार हुआ है। और बस इसको हम थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे, आ, उसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ये देखिए ये ड्राई फ्रूट्स आ गए और माता रानी का प्रसाद बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। इतना अच्छा प्रसाद बना है और चारों तरफ इतनी महक है ना, इतनी पॉजिटिविटी है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है कि मैं आपको क्या बताऊं।
तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलती हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में। Bye bye.